जे बाराटी संप्रदार धर्मगुरु बने मंत्र उच्चारण कोर्थुले एबंग सुभकामना कोर्थुले करण नुआ संचद भवन उद्घाटन होई सारी छी एबंग सेथिपाईं हिंदु, सीख, जोईन, बोवध, इसलाम सबु संप्रदार पाखापी कि बाराटी संप प्रदार धर्मगुरु मने मंत्र उच्चारण कोली प्राट्थुना कोर्थुले एबंग प्राट्थुना सभाम बर्तमान समापन होई ची बर्तमान प्रदान मंत्री विभिन कर्मचारी को सहित अलोचना कोर्चंती एबंग समत पुर्बरु मंध्यों प्राट्थुना सु का आजादी के अमरत काल में आत्म निर्भर भारत का सभी के लिए शासन के न्याय का प्रिधान मंत्री नरिंडर मोदी ने राश्टर को समर्पित किया नया संसत भवन लोकतंत्र का मंदिर आकांख्याओं का प्रतीक और आत्म निर्भर भारत की एक बड़ी परिकल्पना जो जमीन पर उतरती दिखाए दी आज प्रिधान मंत्री ने इसमें सेंगोल को भीज थापित किया जो कि अपने आप में न्याय का करतव्य निश्ठा का प्रतीक है जो बताता है सभी के लिए न्याय शासंत सुनिश्चत करे पिलकुल भव्वे दिव्वे अद्भुत अलोकिक अ जो निर्मान कारे संपन हुआ है बहुत ही भावुक कर देने वाले ये पल है तो दुन्या का सबसे बड़ा लोकतंत्र है भारत और आज उसके एक नए मंदिर का निर्मान हुआ है प्रधान मंत्री गरिंद्र मुदी ने नए संसद भवन की इमारत को 140 कड़ोर भारतवासियों को समर्पित क्या है भारत के जीवन्त लोकतंत्र को एक नए उचाईयों पर ले जाने में एक बड़ी भुमिका निभाये गाई ये नए और मजबूत भारत की तस्पीर है ये वैश्विक गुरु भारत की एक नए पहचान है नया संसत नए और प्रीन संगम है सभी भारतवासियों की अकानशाओं का ये प्रतीक है बहत भव्वे और अध्भुत रहाए पूरा कारिक्रम बहत भावुक कर देने वाले ये शण है एक इतिहास के साक्षी बने हैं इस वक्त हम सभी तो किस तरह से देश की विकास पत को और सुद्रिंट कर लोक तंत्रकाय मंदिर आने वाले भवषिय की तस्वीर तय करेगाया लोग तंत्रकाय मंदिर पूरे विदे विधान के साथ प्रधान मंत्री ने आज संसद भवन राश्ट्र को समर्पित किया प्रमिल अधिनम उनके साथ रहे सर्व धर्म प्रार्थना सभा का भी आयूजन किया गया और इसके साथ ही वोक्षण अपने आप में भाव भीपोर करने वाले थे जब प्रधान मंत्री ने